नमस्कार दोस्तों, आज जी हम आपको दिखा रहे हैं अपने fibrizor का HT Motor का। इस समय देखिए ब्लोअर आपको दिख रहा है। ये ब्लोअर जो है दो इसमें लगे होते हैं, ये एक ये दूसरा। अभी आपको पूरा इसका दिख रहा है। ये HT Motor का ब्लोअर है जो मोटर के ऊपर माउंट होता है, जिससे उसको एयर पास होती रहे और मोटर गर्म ना हो ज़्यादा, इसलिए ब्लोअर लगाते हैं। ये तो मोटर रखे हुए हैं जूस पंप वगैरह के थे, ये रिपेयर हो चुका है। ये fibrizor का एफ एल एस सिस्टम है, देखिए लिखा होगा फोर्स लुब्रिकेशन सिस्टम। जो fibrizor में ऑयल जाता है ये यहीं जाता है और इसका पूरा सिस्टम लगता है। और इसमें सात के जी प्रेशर, सात से साढ़े सात के जी प्रेशर रखते हैं। एक गेज यहाँ पे लगा हुआ है, दूसरा गेज ये दूसरी साइड में है, अभी आपको उसको उसको भी दिखाएंगे। ये है मोटर, HT Motor. ये ट्यूब्स वगैरह हैं, देख रहे होंगे आप। इसी के ऊपर माउंट होता है ये ब्लोअर। जो दूसरा गेज हम आपको बोल रहे थे ये यहाँ पे देखिए लगा हुआ है। यहाँ से भी प्रेशर देखा जा सकता है उसका। सीजन में साढ़े सात के जी तक प्रेशर इसे मेंटेन रहता है। और ये देख रहे होंगे यहाँ पर fibrizor माउंट होता है। ये fibrizor का प्लम्बर ब्लॉक है। नीचे देख रहे होंगे लाइन वगैरह आई हुई है, ये पानी की लाइन है और ऑयल की भी लाइन होती है। एक प्लम्बर ब्लॉक में जैकेट होता है, उसमें पानी चलता है जिससे कि बेयरिंग गर्म ना हो। ये दूसरी साइड का मोटर है, 2000 किलोवाट का डबल ड्राइव मोटर है ये, 11000 वोल्ट सप्लाई HT Motor. यहाँ पर assembly होती है fibrizor की। ये है प्लम्बर ब्लॉक, ये एक साइड का है, दूसरी साइड का प्लम्बर ब्लॉक ये इस साइड में है। ये नीचे देख रहे होंगे डिफ्लेक्टर प्लेट लगा हुआ है, नीचे ये आ रहा रैक आ रही है, R T C C rack type के कैरियर। इसके बीच में डिस्टेंस पीस लगता है। जब fibrizor माउंट होता है तो दोनों के बीच में डिस्टेंस पीस लगता है, जिससे कि वहाँ का पावर यहाँ पे ट्रांसफ़र होता है। अभी जब assembly होगी तब हम आपको पूरा और दिखाएंगे। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करें। Thank you.